जैंडिस वीडियो लोग बादास फाइनांस लिम्टेट कंपनी वारें बात करेंगे बहुत से लोग इसको बादास फाइनांस के नाम से उचारण करते हैं खैर आप उचारणर पर ज्यादा जोर मत दीजिए आप इस company कंपनी के business model और अपने investment पर जोर देजिए आपको फैद करें कुछ नहीं रखा आप काम समझें काम है कि यह सब्सक्राइब करती है और इंबेस्टमेंट तथा ट्रेडिंग करती है यह यह कंपनी के पास हाइली क्वालिफाइट मैनेजर होते हैं जो अच्छे समझ भूछ के साथ पैसा लगाते हैं उसे पैसा बनाते हैं अब इसका मार्केट करों यानि की बहुत चोटी नहीं मतलब फिर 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 पैनिये श्टॉक तो है ही और सेर प्रैस देखेंगे आज के दिन का है 24 रुपया 15 पैसा अब समझेए साल 2015 के पाले तक इस कंपनी का शेयर प्राइस दूसर उपर हुआ करता था बहुत अच्छा चल ला था साल 2015 के बाद गिरावट होना शुरू हुआ और इसमें मोमेंट ही नहीं हुआ यह जो चार पांच साल तक शुरू हुआ और वही तेजी के बदलत तेजी यह शुरू हुआ क्योंकि दिसंबर तिमाही के रिजर्ट काफी तकड़ा आया था तो अपरेटर्स ने आप अपना गेम खेला और उन लोगोंने देखेंगे सितंबर यहां से प्राइस को बढ़ा कर ले गए 146 रुपए का आसपास एक सो चीयारीस रुपए का इसका बाउन हुए का है जो इसी साल जनुरी बनाया था और इसका जो ऑल टाइम हाई है इस कंपनी का हो है चो सो चुबरासी रुपए लगभग सात सो रुपए के आसपास इस कंपन ने कभी अपना हाई बनाया था तो जैसा मैंने आपको बताए कि 2015 के पहले तक इस कंपनी का अच्छा चल रहा था तो उसी दोरान इसने अपना छो सो चौराशी रुपए का हाई बनाया था लेकिन अगर अभी साल भर कहाई देखें तो 146 रुपए का है और भी इसके बाद और अभी देखेंगे तो इस अगया है डाउन जाते जाते अब बाहर निकलेगा उसके बाद ही पता लगेगा कि शेयर प्राइस उपर जाएगा कि शेयर प्राइस और नीचे जाएगा अब एक बात समझे सितंबर 2021 में इस कंपनी यह सेयर प्राइस था च्छोसात रुपया और अभी मई 2022 मई में इसका प्राइस है 44 रुपया पंदर पैसा जहां से अगर अभी तक देखेंगे तो इसका अप्रेंट ग्राफ में मतलब अपरेटर्स ने भले अपना गेम खेला और प्राइस को इतना उपर तक बढ़ा कर ले गए लेकिन इसके बावजूद हम लोग नुकसान में नहीं है और कंपनी जो अपना धिरेदरी ग्रोथ कर रहे उसी इसका बढ़ते जा रहा है अब कंपनी का विकास देखना है तो इसका फंडामेंटल देखना पड़ेगा तो समझे कंपनी को पर करजा है सिर्फ एकारा करोन रुपए का करोन रुपए का तो कंप देखिए दिसम्बर ती माई में इसका रेवेनु बढ़ करो गया तो अंठावन करोन रुपया जो की क्वाटर टू में था चाउंटिस करोन और क्वाटर वन में सिर्फ तीन करोन का रिव्यद करोन कर तक हो गया और अभी क्वाटर फूर्क रेजल्ट आने बागी है जिस ह क्वाइटर टू में सिर्फ 35 क्रोण का हुगा करता था और इन दोनों को बदालों इसका आर्निंग पर शेयर भी जवर्दस्त बढ़ा है पेनिया स्टॉक होने वाजूत इसका जो आर्निंग पर शेयर होआ रोपयों में देखिए एक रुपया पचीस पर साथ क्वाइटर वन क्योंकि समाने दर पेनिश्टों का बुक भलू 30 रुपय का सबस्क्राइब यह है कि कंपनी का जो असेट से इसके लियाबिलिटी से काफी यदिक है और कंपनी का बिजनर सचा से रन कर रहा है इसी का बदलत जो बुक भलू होता है कंपनी का अच्छा होता है इसका रिटर् प्रमोटर्स की सदारी भी लगवक साथ 13 परसेंट का सबस्क्राइब तो जब प्रमोटर्स हैं तो ज्यादा चिंदा की बात निया कंपनी प्रमोटर्स होते हैं तो थोड़ा इसमें ऑपरेटर्स अगर हावी होंगे इसकी संभावना बहुत कम हो जाती है लेकि पेनिश्ट अगर आपका इसमें इंवेश्टमेंट है तो बेसक आप समय दीजे आने वाले समय में कंपनी काफी बेहतर करेगी और अगर सौट टर्म के लिए हैं तो प्रोफिट में तो प्रोफिट बॉक कीजिए अगर नहीं है तो जब क्वाटफिट पर जाएगा वहां पर आप प्र के रिप्लाई दूँगा पर्सनली मुझे जूर कर बाते का ना चाहते मुझे इस्टाग्राम पर फॉलोग कर लिजे और आप हमारे टेली चैनल से भी जूर सकते हैं जहां सेर बजार से समझेत अपडेट आपको डेली मुहिया कराए जाते हैं धन्यबाद सुक्रिया